गर्मिया की सीजन में अक्सर टेंपरेचर 40 डिगरी के उपर चला जाता है ऐसे में आपको ठंडे ठंडे पाने में नहने का मन जरूर होता होगा लेकिन अक्सर समर सीजन में वाटर पार्क के 20 ज्यादा होने से आप उनका मज़ा नहीं ले पाते इसलिए आज हम आपको बताएंगे वाटर पार्क जैसी एक जगा जहापर आप पूरी फेमिली के साथ बिल्कुल फ्री में पूरे दिन नहने का मज़ा ले सकते हो यह जगह है नरेश्वर बीच जो करजन के शायर गाव में नर्मदन नदी के किनारे आई हुई है यह टूरिष्ट डेस्टिनेशन आजकल प्रेटगो का ध्यान अपनी और कीच रहा है नरेश्वर बीच बरोड़ा से 55 किलोमेटर और करजन से 30 किलोमेटर दूर होता है नरेश्वर टूरिष्ट प्लेस होने के साथ साथ अध्यत्मिक स्थान भी है इसलिए यह सनिवार और रहेवार के दिन काफी ज्यादा संख्या में लोग आते हैं यह स्थान भारत के सबसे पवित्र नदियों में से एक नर्मदा नदी के तटपर स्थित है इसलिए नदिवे पवित्र स्नान करने और फिर दत अवतार श्री रंग अवदूत महराज और अन्य देवताओ का आशिरवाद जरूर ले नर्श्वर बीच पर नहाने के अलावा आप यहाँ अच्छी फोटोग्राफी उट सावारी गुड सावारी और वोटिंग का भी मजा ले सकते हो खाने के लिए उबले होए मक्के और अलग-अलग प्रकार के चीज़े मिल जाएगी ऐसे में अगर आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ इस घर में की छुट्टी का आनद लेना चाहते हो तो यह नर्श्वर बीच आपके लिए एक बहतर करता है कर आ कर दूंद कर दो बत दो झार है झाल झाल हाए झाल हाए बढ़ क्लिए कर दो दूरो critically कि विर कशारे नहीं प्ताषर ए्डिक्रिक मिल्यूय और और ग дела कि अमाश Commerce क्लिए में भाफ समय क्लिए कि अभावday कुर दो compete अल्स हम लग झाल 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 झाल